डियर स्टूडेंट्स, इस मॉड्यूल में हम कुछ इम्पॉर्टेंट ह्यूमन बीइंग्स के पैरासाइट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जिनमें एक इम्पॉर्टेंट Pinworm है एंटीरोबायस वर्मिकुलिस। पैरासिटिक निमाटोड्स जो हैं they also show evolutionary adaptations, यानी इनकी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स अपीयर हो जाते हैं जो इनको अडेप्टेशन में हेल्प करते हैं एज अ पैरासाइट। अब इसमें क्या है, हाई रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल और इनका लाइफ साइकिल जो है that increases from transmission of one host to another host, और इनके अंदर जो ऐसे एंजाइम्स प्रोड्यूस होंगे जो कि इनकी आउटर बॉडी सरफेस को थिक कर देंगे ताकि उसके ऊपर होस्ट जो कि अब ह्यूमन बींग्स है इसके डाइजेस्टिव जूसेस जिनकी पीएच बहुत ज़्यादा होती है वो एक्ट ना कर सके। अब उन जूसेस की पीएच समटाइम्स इतनी ज़्यादा होती है कि इनके ये जो पैरासाइट्स हैं ये डिज़ोल्व भी हो सकते हैं, लेकिन इनका ये इम्पॉर्टेंट अडेप्टेटिव फीचर है कि they will normally produce a thick resistant wall around themselves, ताकि उनके ऊपर ये जूसेस जो हैं ये एक्ट ना कर सकें। अब इसमें भी नॉर्मली वन होस्ट है, अब वन होस्ट है और ये इतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जितने के प्रीवियसली हमने सेस्टोड्स या ट्रेमेटोड्स के लाइफ साइकिल और पैरासाइट्स के बारे में पढ़ा। एंटीरोबायस वर्मिकोलिस, इसको कॉमन नाम जो है वो है Pinworm. अब ये Pinworm का इम्पॉर्टेंट ह्यूमन बींग्स का ये पैरासाइट है और ये कॉमनली राउंड वर्म है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर बहुत कॉमन है। इसके अडल्ट्स जो हैं they become established in the lower region of the large intestine in the human body. Night, at night normally gravid female, gravid female हम किस कहेंगे जिसका रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल बहुत ज़्यादा होगा, that migrate out the caecum to the pre perianal area, जहाँ पे she will dispose of a large amount of eggs containing the first stage larva. और जब ह्यूमन बींग्स इन एग्स को इंजेस्ट करेंगे, फूड में ले लेंगे, तो इनके अंदर एग्स जो हैं बॉडी में हेच करेंगे। हेच करने के बाद they will develop different larval stages और हर लार्वल स्टेज जो है वो मोल्ट करती हुई अगली लार्वल स्टेज में जाएगी। अब इसको हम क्या कहेंगे, नॉर्मली स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर लार्वा जो है this will molt four times till the time they migrate to the large intestine.
अब अडल्ट्स जो हैं they will mate and females soon start producing more eggs, यानी उसके बाद अगला एग प्रोडक्शन का प्रोसेस जो है वो भी शुरू हो जाएगा। इस डायग्राम से आप देखें एंटीरोबायस वर्मिकोलिस ह्यूमन Pinworm जो है इसकी life cycle this is quite common. अब एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, यहाँ पे क्या मौजूद है, यहाँ पे मौजूद हैं इंजेस्टेड ये फूड मौजूद है। इस इंजेस्टेड फूड को ह्यूमन बींग्स जो हैं they will take, once they take तो उनकी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर larva will incubate in the intestine and after penetration it grows in the mucus. Once it is in grows, this will develop into adult and this adult is present in the cecum. Then it's female, this becomes fertile. When it becomes fertile, it moves to perianal region where she will produce a large number of eggs, and these eggs in the perianal walls, this is a diagnostic stage. This will again ingested by the human beings. So the life cycle of the human pinworm Enterobius vermicularis is continuously repeated in the body of the human beings, and as told earlier, this is quite common in the human population in America.